टिहरी जिले के चंबा ऋषिकेश राष्ट्रीय राजमार्ग पर दिखोल गांव के पास ऑल वेदर प्रोजेक्ट के तहत निर्माणाधीन पुश्ता अचानक से टूट गया। कुछ माह पहले टनल रोड पर गुलडी गांव के पास भी पुश्ता टूट गया था। अब लगातार सड़क किनारे पुश्ते टूटने से ग्रामीणों ने निर्माण कंपनी और प्रशासन की कार्यप्रणाली पर सवाल खड़े किए हैं। ग्रामीणों का कहना है कि ऑल वेदर प्रोजेक्ट के तहत निर्माणाधीन कंपनी के द्वारा मानकों के अनुरूप कार्य नहीं किया गया है।
भारत सरकार के ड्रीम प्रोजेक्ट पर जो योजना भारत सरकार ने लागू की थी, उस पर कार्यदायी संस्था पे प्रश्न चिन्ह लगता है इनकी घटिया निर्माण कार्य के कारण, और जिला प्रशासन भी इसमें मूक दर्शक बना हुआ है, क्योंकि बार बार अवगत कराने के बाद कार्यदायी संस्था और जिला प्रशासन को इससे अवगत भी करा दिया गया था। इससे पूर्व में भी टनल के पली तरफ पूरी पूरी दीवारें ढह गई हैं। इधर हमारे गांव के नीचे भी अन्य जो दिखोल गांव में जो अन्य दीवारों पे भी दरारें आई हुई हैं। केवल का निर्माणदायी संस्था उस पर गड्ढे भरने का और ऊपर से लेपापोती का कार्य कर रही है।
टिहरी जिले के नगरपालिका चंबा में स्वतंत्रता दिवस की संध्या पर नगरपालिका अध्यक्ष सुमन रमोला ने कवि व शिक्षक सोमवारी लाल सकलानी के द्वारा रचित स्वच्छता जागरूकता कोविड-19 कैलेंडर का विमोचन किया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि सकलानी जी के द्वारा किया गया कार्य सराहनीय है, इससे समाज में जागरूकता आ रही है। वहीं शिक्षक ने कहा है कि उन्होंने कोरोना से जागरूक करने वाले कैलेंडर को बाजार में उतारा है। अब 2 अक्टूबर तक 500 कैलेंडर का लक्ष्य भी उन्होंने रखा है।
जनता भी इससे जागरूक होती जा रही है। जहाँ पे जाओ तो कैलेंडर लगा है, उन पे बहुत ही अच्छा संदेश उनका लिखा है। हमारे गांधी जी के सपने भी साकार हो रहे हैं कि हमारे एक कदम हमारा स्वच्छता का ओर बढ़ रहे हैं, क्योंकि निरंतर अभी हम अभी वो नहीं है कोरोना काल में, जबकि सभी कह रहे हैं कि तीसरी लहर, तो हमारे सकलानी जी इसमें बहुत अच्छा कार्य कर रहे हैं कि सबको एक जागरूकता दिखा रहे हैं।
कबाड़ से जुगाड़ कर रहा हूं और जो अनयूज्ड जो ये कैलेंडर थे बाजार में जिसकी सफ़ेद सतह है, पिछली बार कोविड में भी काम किया था, मार्कर पेन से इनमें कविताएं लिखता हूं और स्लोगन लिखता हूं लोगों को जन जागरूकता के लिए। सोचा कि आज स्वाधीनता दिवस है, आज इसको लॉन्च कराया जाए और माननीय अध्यक्षा श्री सुमन रमोला जी नगर पालिका परिषद चंबा से वो किया, उन्होंने इसको जो है लोकार्पण किया और 2 अक्टूबर तक मेरा ये कार्यक्रम चलेगा और 500 कैलेंडर बनाने का मेरा लक्ष्य है जो कि सार्वजनिक स्थानों में, प्रतिष्ठानों में जो है लगेंगे ताकि जो है जन जागरूकता आए।
काशीपुर में यूपी उत्तराखंड की सीमाओं पर खनन जारी है। यूपी की सीमा में खनन कर माफिया उत्तराखंड की शरण ले रहे हैं। इस खनन से यूपी सरकार को लाखों का चूना भी लग रहा है, जबकि कोसी नदी भी खतरे में आ रही है। वहीं एसडीएम का कहना है कि खनन की शिकायतों पर टीम को गठित कर दिया गया है।
उत्तराखंड तो सर इसमें तो अभी वो हो रही है हरियाली, इसमें तो सर कोई दिक्कत नहीं है। बाकी सर यूपी में है कि थोड़ा गड्ढे वड्ढे लगे हुए हैं और खनन का काम चल रहा है। ये तो अब हमें भी पता नहीं है इतना कि कहाँ जाता है, बाकी गाड़ी चल रही है।
जो उत्तराखंड है अपना, ये इधर उत्तराखंड है, इसमें काफ़ी ज़्यादा हरियाली है, अच्छा खासा चलता है यहाँ पे, ना ज़्यादा प्रदूषण है। लेकिन यूपी में अवैध खनन चलता है, तो इसकी शिकायतें भी आती रहती हैं। रोड वगैरह भी ज़्यादा मतलब चोरी से जाता है, तो ठीक नहीं है यहाँ पर।
हम लोग को शिकायत मिली थी कि बॉर्डर एरिया पे खनन किया जा रहा है। त्वरित तुरंत तहसील प्रशासन की और पुलिस की भी टीम भेजी गई थी और वहाँ टीम ने हमें यही अवगत कराया है कि जिस एरिया में खनन चल रहा है वो यूपी का क्षेत्र है, ना कि वो उत्तराखंड का क्षेत्र है। और इसमें वहाँ पे जो मौजूदा लोग हैं उनसे भी हम लोगों ने पूछताछ की, उन्होंने भी यही बताया कि ये यूपी के क्षेत्र में है जो है ये हम कर रहे हैं। तो ये एकदम साफ है कि उत्तराखंड में देखिए जहाँ जहाँ शिकायतें आती हैं वहाँ पे कोशिश की जाती है कि प्रशासन द्वारा संयुक्त टीम बना के त्वरित कार्रवाई की जाए।
किसान नेता राकेश टिकैत काशीपुर पहुंचे, जहां उन्होंने 15 अगस्त के दिन तिरंगा यात्रा कर किसानों को संबोधित किया। इस दौरान उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर में 5 तारीख से होने वाली किसानों की महापंचायत के लिए भी लोगों से उन्होंने मुलाकात की। चुनावी मौसम में टिकैत के इस दौरे को लेकर तरह तरह की अटकलें भी चल रही हैं।
आज पूरा एक ये तिरंगा यात्रा थी जो नानक मत्था से शुरू हुई और इसमें कुछ उत्तर प्रदेश का क्षेत्र, कुछ ये कई जगह झंडा फहराया, लोग उससे मिले, बातचीत हुई, मीटिंगें हुई। और 5 तारीख की मुजफ्फरनगर में एक बड़ी पंचायत है 5 सितंबर की, उसमें लोग आएंगे और दिल्ली के आंदोलन में लोग आते रहे और जाते रहे और अपने खेत पे भी ध्यान रखें, MSP पे भी ध्यान रखें, इन सब चीज़ों पर ध्यान रखें सरकार। उत्तराखंड में तो आंदोलन चला रहे हैं शांतिपूर्ण तरीके से, हमारा आंदोलन चल रहा है। वो तो सरकार की क्या रणनीति रहेगी भाई तो सरकार बताएगी।
श्रीनगर बेस अस्पताल के इन दिनों बुरे हाल हैं। अस्पताल अव्यवस्थाओं के दौर से गुजर रहा है। हालत यह है कि गायनी वार्ड में बिना चादर के ही मरीज बेड पर जैसे तैसे दिन काट रहे हैं। जगह जगह पर बेड फटे हुए हैं। मरीज चमोली, रुद्रप्रयाग और टिहरी जनपदों के दूर दराज इलाकों से अस्पताल में पहुंचते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी उन्हें इलाज मिलने में 3 से 4 दिन का समय लग रहा है। अस्पताल में तरह तरह की अव्यवस्थाएं भी देखने को मिल रही हैं।
यहाँ ना डॉक्टर हमें चेक करने आते हैं, मरीज कैसा है क्या है, उल्टा हम पे चिल्ला रहे हैं कि कागज आपके पास दे रखा है, कहाँ हमारे पास कुछ भी नहीं दे रखा है उन्होंने।
कागज बनाने।
अच्छा।
उल्टा कह रहे हैं कि कागज आपका ब्लड टेस्ट करा रखा है, तो हमने जबरदस्त हमें पे वो कर रहे हैं। हमें तो उन्होंने चेक करना थे डिलीवरी कैसे है, 3 दिन तक रुका रहे हैं हमें यहाँ पे ना, हमारी ढंग से हेड देख हो रही है।
है भैया, कल से हम आ रखे हैं, लेकिन किसी भी बेड पे चदरे नहीं है। ये जैसे बच्चे वाले हैं तो चदरे तो होने चाहिए ना। पहले वाले चले गए, दूसरे चदरे बिछा दो।
मैंने देखे कोई डॉक्टर वगैरह भी अभी तक नहीं आए, सुबह से बच्चे हो रहे हैं, कैसे हैं कैसे नहीं है, कोई नहीं है यहाँ पे, कोई अच्छी सुविधा नहीं है।
बच्चे के देखभाल भी नहीं कर रहे हैं, डॉक्टर को थोड़ा, क्योंकि बच्चे को नाल कैसे करनी है, कैसे उसके और टांके में क्या क्या प्रॉब्लम है, क्या कुछ नहीं कर रहे हैं, बस भेज दिया उन्होंने बाहर, डिलीवरी हो गई जाओ, उसमें ले लो, और कुछ नहीं, और कुछ नहीं, बस जाओ बस। ये वो कुछ नहीं है, सब कागज पे भी चिल्ला रहे हैं कि अभी दे दे, उसके पास हमारे पास कोई कागज नहीं आया था।
और साफ सफाई कैसी है? ठीक है।
कहाँ साफ सफाई है, उधर देखो जरा थोड़ा गंदा की है बहुत ज़्यादा अच्छे पैसे मांग रहे हैं सबसे पहले।
पैसे किस बात के मांग रहे हैं?
हम सफाई कर रहे हैं बस।
नगर पालिका परिषद डीडी हाट के द्वारा स्वतंत्रता दिवस के मौके पर विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन किया गया। नगर पालिका परिषद के अध्यक्ष कमला चुफाल ने नगर क्षेत्र में कोरोना काल में काम करने वाले नगर पंचायत के कर्मचारी, पुलिसकर्मी, मीडियाकर्मी और स्वतंत्रता संग्राम सेनानी सहित शहीदों के परिजनों को भी सम्मानित किया। इस मौके पर रंगारंग सांस्कृतिक कार्यक्रमों का भी आयोजन किया गया। हरिद्वार के कनखल में दरिद्र भंजन महादेव का मंदिर स्थित है, जिसकी विशेष मान्यता है। कहा जाता है कि यहाँ पर 40 दीप लगातार जलाने से मनोकामनाएं पूरी होती हैं। सावन के महीने में यहाँ पर श्रद्धालुओं की संख्या काफी ज्यादा रहती है।
लेकिन जो पूजा पाठ, जो संध्या करता है, जो भगवान की अर्चना करता है, जो पूजा पाठ करता है, वो भगवान शंकर की पूजा करने से दारिद्रता का नाश होता है। यहाँ पे दारिद्रता का नाश होता है। ये दारिद्र्य भंजन महादेव मंदिर है। और जो कोई यहाँ पर आकर भगवान को जल चढ़ाता है, दीपक जलाता है, एक बेलपत्री एक पुष्प जलाता है, उसकी सभी मनोकामनाओं को श्री दारिद्र्य भंजन महादेव पूरी करते हैं। श्रावण मास में अधिक से अधिक संख्या में भगत यहाँ आते हैं, बाहर से भी, और यहाँ जो यहाँ के हमारे लोकल आदमी हैं वो सभी आकर भगवान शिव का पूजन करते हैं।
बागेश्वर में कौसानी थाना पुलिस टीम को चेकिंग के दौरान सफलता मिली। पुलिस ने दो युवकों को बाइक चेकिंग के दौरान धर दबोच दिया। दोनों युवकों के कब्जे से कुल 26 ग्राम अवैध स्मैक बरामद की गई। पुलिस ने बरामद की गई अवैध स्मैक की कीमत 2,07,000 रुपए आंकी है। पकड़े गए दोनों युवक उत्तर प्रदेश के बरेली जनपद के रहने वाले हैं।
इसमें थाना कौसानी के द्वारा भी लगातार अपने जो है बॉर्डर्स पे चेकिंग की जा रही थी। इसी क्रम में जो है दो लोग जो है संदिग्ध स्थिति में मिले, जिन्हें जब पूछताछ किया गया तो पता लगा वो बहेड़ी से आए हुए थे। और कड़ाई से पूछताछ करी गई तो पता लगा उन्होंने स्वीकार किया कि उनके पास स्मैक है। लगभग 26 ग्राम स्मैक उन्होंने जो है स्वीकार करी उनके पास है। इस क्रम में फिर हमने नियमानुसार जो है स्मैक बरामदगी की जो तरीका है वो अपनाया और इन लोगों से जब हमें 26 ग्राम स्मैक टोटल बरामद हुई है दोनों लड़कों से।